मेरा आपसे एक प्रश्न है, थोड़ा अलग प्रश्न है। कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, ये प्रश्न तो देश में बहुत हुआ। एक और प्रश्न देश में बहुत है, वो ये है कि Khan Sir का असली नाम क्या है। और वो प्रश्न ये है कि भाई Khan Sir जो हैं, वैसे तो देखो आदमी अपने नाम से नहीं अपने काम से बड़ा होता है, और आप अपने काम से बड़े हैं, तो आपका नाम क्या है, इसके पीछे बहुत कहानियां हैं। अब जो कहानी आप बताना चाहेंगे आज हम वो कहानी सुनना चाहते हैं।
देखिए, हम एक नॉर्मल से जब शुरुआत में थे तो एक लड़का था तो उस क्लास को ही हटाना पड़ा जो था, बाद में पाँच छः लड़के आए पढ़ने के लिए, तो धीरे धीरे लड़के अचानक बढ़ने लगे, तो एक कोचिंग वाले ने ऐसे नाम दे दिया Khan Sir. और बहुत सारे लोग अलग अलग नाम से बुलाते हैं, कोई अमित सिंह बुला दिया, कोई Khan Sir बुला दिया, और कोई जालिम खान बुला दिया, किसी को जो मन वो बुलाना है बुला सकते हैं। बात ये नहीं है कि नाम क्या चीज़ है, बात ये कि हम अपने देश को प्रेजेंट करना चाहते हैं। हमारा मेन मकसद है कि हमें जाति धर्म से मतलब नहीं है, हमारी एक सिंगल सी एंटिटी है, एक पहचान है कि हम एक हिंदुस्तानी है, बस एनफ है यहाँ पर।
आपकी हर बात सुन के लगता है आप एक देशभक्त हैं, बहुत अच्छा लगा मुझे। मैं कुछ रैपिड फायर ले सकता हूँ आपके साथ?
हाँ।
तेज क्वेश्चन होगा और आपको तेज आंसर करना है। तो आपकी कहानी पर क्या कोई बायोपिक बननी चाहिए, कहीं बात हो रही है?
कुछ लोग आए थे बात कर रहे हैं, हमको मतलब बहुत ज़्यादा फिल्मों का आइडिया नहीं है, इसलिए हम नॉर्मल बात कर दी उनसे, ठीक है देखा जाएगा।
आप पढ़ाते वक्त इतने बेबाक रहते हैं, तो क्या कभी माता पिता ने गुस्सा करके आपको डांट लगाई?
कभी कभी मम्मी थोड़ा सा चिंता में रहती कि बाबू ये सब कुछ भी कुछ भी काहे बोल देता है तुम।
Khan Sir कौन है, एक शब्द में कैसे डिस्क्राइब करेंगे?
हिंदुस्तानी।
आपकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ क्या है?
कितना भी कुछ हो जाएगा हम अपने लक्ष्य से नहीं हटेंगे।
आपकी सबसे बड़ी कमजोरी क्या है?
कमजोरी में थोड़ा इमोशन हो जाता है, स्टूडेंट को देखते हैं तो हमको कभी कभी दूसरे के इमोशंस में ना ऐसा लगने लगता है एक कि मेरा ही प्रॉब्लम है, तो अपना काम छोड़ के सोचते हैं पहले इसका सॉल्व कर दे, तो एक लेवल तक ये ठीक रहता है। <laughs> इमोशन ज़्यादा हो जाते हैं।
क्या Khan Sir को कभी झूठ बोलना पड़ता है?
लाइफ में ना कई बार आपको ना किसी की अच्छाई के लिए झूठ बोलना पड़ता है, तो बहुत बार ऐसा झूठ बोलना पड़ता है।
क्या Khan Sir एक स्पिरिचुअल पर्सन है?
हाँ, स्पिरिचुअल हैं, मतलब धार्मिक हैं, बट हम ए, मेरे दो लाइफ, एक है अपने पर्सनल लाइफ, वो हम किसी से मतलब ज़्यादा शो ऑफ नहीं करते।
आप दूसरों को डिस्ट्रैक्शन को दूर कर रहे हैं, अभी डिस्ट्रैक्शन दूर करने के लिए अच्छा मैसेज दिया, क्या Khan Sir खुद कभी डिस्ट्रैक्ट होते हैं?
एक एज होता है डिस्ट्रैक्शन का, जिस एज में हम लोग थे डिस्ट्रैक्शन के, उस एज में ना इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स थी ना लाइफ में कि वो खुद ही अपने आप में एक टॉर्चर था। कोई मतलब क्यों आपके पास कोई आएगा, आपके पास कुछ रहेगा ही नहीं, तो अब खाली घर में कभी चोरी तो हुई नहीं है। <laughs> तो एक वो सर्टेन है। अब बहुत अच्छा हुआ, ऊपर वाले से हम दुआ मांगते हैं कि जिस एज में डिस्ट्रैक्शन होता है उस एज में इतनी प्रॉब्लम आई थी कि वो एज उसी प्रॉब्लम्स को दूर करते करते ख़त्म हो गया।
आपके कितने बच्चों ने अभी तक कोई सरकारी एग्जाम क्लियर किया है?
हम तो सरकारी एग्जाम की अगर बात करें तो शायद ही कोई डिपार्टमेंट होगा जहाँ के नहीं होंगे, क्योंकि एक्चुअली क्या है कि चार पाँच साल से पढ़ाने, जैसे जिसको आज पढ़ाएंगे वो तो दो साल बाद जाएगा, तो इसका education का ना टर्म थोड़ा सा लंबा होता है, तो कमोबेश हर डिपार्टमेंट में।
आपको इतना नॉलेज है Khan Sir, क्या Khan Sir ने कभी यूपीएससी ट्राई किया?
हमको बस जाना था तो एनडीए में, तो बस और कहीं सपना ही नहीं देखे थे। बंदूक चलाने का शौक, हर टाइप का बंदूक। इवन अगर आप गौर कीजिएगा या लोग जो गौर किए होंगे, जो चीज़ सेना से रिलेटेड रहती है ना, वो हम बहुत डीप से अंदर बता देते हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि ऊपर से कुछ लोग कॉल करते हैं, खान साहब इतना डिटेल मत बताइए। तो अब क्या होता है ना कि कुछ चीज़ें बता के उन लोग को भेज देते हैं, देखिए तो ये ठीक ठाक है ना, <laughs> कहते नहीं नहीं इस चीज़ को काट दीजिए।
बिहार में बहुत अनएम्प्लॉयमेंट है।